हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है Stomach Cancer. तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है stomach cancer also called gastric cancer. Stomach cancer को गैस्ट्रिक कैंसर भी बोला जाता है। Begins when cells in the stomach become abnormal and grow excessively. तो आप लोगों को पता है कि कैंसर की कंडीशन ऐसी होती है जिसमें किसी पार्टिकुलर पार्ट या बॉडी पार्ट के जो टिश्यूज़ होते हैं या जो सेल्स होती हैं वो एबनॉर्मली ग्रो करने लग जाती है, एबनॉर्मल मैनर में प्रोड्यूस होने लग जाती है। तो यहाँ पे क्या होगा, Stomach Cancer में जो स्टोमक की सेल्स हैं उनमें एबनॉर्मल प्रोलिफ्रेशन होने लग जाएगा, उनका एबनॉर्मल फॉर्मेशन होने लग जाएगा। तो ऐसी कंडीशन को क्या बोलेंगे, Stomach Cancer. नेक्स्ट पॉइंट है these cells form a growth of tissue called a tumour. अब जो यहाँ पे सेल्स फॉर्म हो रही है वो क्या करेंगी, एक स्ट्रक्चर फॉर्म करेगी, उसको बोलेंगे ट्यूमर। नेक्स्ट पॉइंट है a tumour can be benign और मेलिग्नेंट। अब जो यहाँ पे ट्यूमर फॉर्म हुआ है वो बिनाइन भी हो सकता है और मेलिग्नेंट भी हो सकता है। बिनाइन का मीन तो होता है कि एक ही पार्ट में प्रेजेंट रहे, वहाँ से दूसरी जगह स्प्रेड ना हो, बट मेलिग्नेंट का मीन होगा कि वो एक जगह से दूसरी जगह स्प्रेड होने लग जाए। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है most stomach cancer start with the mucosa. तो आप लोगों को पता है स्टोमक की चार लेयर्स होती है। इनर लेयर जो होती है वो होती है म्यूकोजल लेयर, उसके बाद वाली सब म्यूकोजा, उसके बाद मस्कुलर और लास्ट वन होती है आउटर लेयर सीरोसल लेयर। तो मोस्टली जो केसेस होते हैं कैंसर के स्टोमक में, उसमें कैंसर फॉर्म कहाँ होता है, म्यूकोजल लेयर में, जो इनर लेयर होती है स्टोमक की। ओके, अब बात करते हैं इसके बाद अपन इसके रिस्क फैक्टर्स की। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट आता है infection with H pylori bacteria. तो आप लोगों ने पेप्टिक अल्सर के बारे में सुना होगा। पेप्टिक अल्सर एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें स्टोमक में अल्सर फॉर्म होने लग जाते हैं, तो उसमें एक पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट रहता है एच पाइलोरी, यानी हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया। ये करता क्या है, ये स्टोमक की म्यूकोजा में इन्फेक्शन कॉज करता है, जिसकी वजह से वहाँ पे इन्फ्लामेशन होने लग जाता है। तो अगर वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो रहा है, अल्सर फॉर्म हो रहे हैं, जो म्यूकोजल लेयर है वो डैमेज हो रही है, तो उस वजह से वहाँ क्या होगा कि वहाँ प्री कैंसरस चेंजेस होने लग जाएंगे। मीन्स इसका मतलब ये है कि वहाँ पे आगे चल के कैंसर भी डेवलप हो सकता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर रिस्क फैक्टर में a diet high in consumption of smoke and salted foods such as smoke fish, pickle vegetables. जो लोग ऐसी डाइट लेते हैं जैसे कि जो तली भुनी चीज़ें चीज़ें खाते हैं, साल्टेड फूड खाते हैं, स्पाइसी फूड जो लेते हैं, लाइक जो फिश वगैरह है, जो पिकल वेजिटेबल है, मींस अचार वगैरह है, स्पाइसी फूड्स है, तो ये क्या करते हैं स्पाइसी फूड्स वगैरह, ये हमारी स्टोमक की जो लेयर्स होती है उसको इरिटेट करते हैं, डैमेज करने का काम करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि उससे जो एच सी एल उसका फॉर्मेशन ज़्यादा होता है और अल्सर बनने के चांस ज़्यादा होते हैं। तो लोग ऐसी डाइट जो ज़्यादा लेते हैं उनमें Stomach Cancer होने के चांस भी हाई होते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट है रिस्क फैक्टर में स्मोकिंग एंड एल्कोहल एब्यूज़। जो लोग स्मोकिंग करते हैं या अल्कोहल का एब्यूज़ करते हैं, मतलब ड्रिंकिंग ज़्यादा करते हैं, उनमें भी Stomach Cancer हो सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रीवियस स्टोमक सर्जरी। स्टोमक में किसी तरह की पहले सर्जरी हुई तो उस वजह से भी कैंसर होने के चांस हो सकते हैं। नेक्स्ट वन है ब्लड टाइप ए। जिन लोगों का ब्लड ग्रुप ए रहता है उनमें भी Stomach Cancer हो सकता है, बट इसका रीज़न पता नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट है hereditary factors. Family history means family में अगर किसी को पहले कैंसर हो चुका है स्टोमक में तो चांस हो सकते हैं कि उनकी जनरेशन में आगे भी किसी को हो। नेक्स्ट पॉइंट है ओबेसिटी। जो लोग ओबेज होते हैं उनमें भी Stomach Cancer होने के चांस हो सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एज। जो लोग मीन्स पचपन साल से ऊपर की एज के होते हैं, मीन्स पचास से पचपन साल की एज से ज़्यादा के जो लोग होते हैं उनमें भी Stomach Cancer हो सकता है। मीन्स सबको ज़रूरी नहीं है, बट एक तरह का रिस्क फैक्टर है कि हो सकता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे लैक ऑफ फिजिकल एक्टिविटी। जो लोग फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते हैं, खाते रहते हैं बट बिल्कुल भी एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हैं, तो उनमें भी Stomach Cancer हो सकता है। तो ये तो बात हो गई यहाँ पर रिस्क फैक्टर्स की। अब बात करते हैं अपन इसके बाद इसके क्लिनिकल फीचर्स की। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है डिस्कम्फर्ट और पेन इन स्टोमक एरिया। जो पेशेंट होगा उसको क्या होगा, जो स्टोमक एरिया होता है वहाँ पे डिस्कम्फर्ट फील होगा, जलन सी फील होगी और वहाँ पे पेन होगा। नेक्स्ट पॉइंट है डिस्फेजिया, डिफ़िकल्टी इन स्वालोइंग। वो कुछ भी खाएगा तो उसको स्वालो करने में दिक्कत होगी। नेक्स्ट पॉइंट है नोजिया एंड वोमिटिंग। यहाँ पे नोजिया एंड वोमिटिंग कंडीशन भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि स्टोमक में अगर कैंसर है तो वहाँ पे जो भी वो खाएगा वो डाइजेस्ट नहीं होगा, तो वो बैक फ्लो हो सकता है। नेक्स्ट वन है वेट लॉस। यहाँ पे वेट लॉस की कंडीशन इसलिए रहेगी क्योंकि आ, कैंसर की वजह से डाइजेशन प्रॉपरली नहीं हो पाएगा।
नेक्स्ट पॉइंट है फीलिंग फुल और bloated after a small meal. जो पेशेंट होगा अगर वो थोड़ा बहुत खाना भी खाएगा तो उसके बाद उसको ऐसा फील होगा कि उसने बहुत ज़्यादा खाना खा लिया है, बहुत हैवीनेस फील होगी स्टोमक में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है जीआई ब्लीडिंग। यहाँ पे ब्लीडिंग भी देखने को मिलेगी क्योंकि जो लेयर्स है, जो स्टोमक की मेम्ब्रेन है वो डैमेज रहेगी, जिस वजह से ब्लीडिंग होगी। नेक्स्ट वन है यहाँ पे हार्ट बर्न। पर्सन को चेस्ट में भी जलन रहेगी क्योंकि जो भी वो फूड खाएगा, जो एच सी एल वगैरह भी रहेगा स्टोमक में, उसका बैक फ्लो होने के चांस होंगे। तो इसोफेगस वगैरह में जो मेम्ब्रेन होगी अगर वो इरिटेट होगी एच सी एल वगैरह से, जो खाना वापस बैक फ्लो हो रहा है उससे, तो हार्ट बर्न की शिकायत रहेगी। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे लॉस ऑफ एपेटाइट, पर्सन को भूख नहीं लगेगी। और नेक्स्ट है यहाँ पे डायरिया और कॉन्स्टिपेशन, पर्सन को डायरिया भी हो सकता है और कॉन्स्टिपेशन भी हो सकता है क्योंकि यहाँ डाइजेशन नहीं हो रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है फैटिगनेस, वीकनेस रहेगी क्योंकि न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, डाइजेशन नहीं हो रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। अब यहाँ पे जो एनीमिया की कंडीशन क्यों रहेगी, क्योंकि यहाँ ब्लीडिंग हो रही है और अगर ब्लीडिंग होगी तो आरबीसी की यहाँ कमी होगी और आरबीसी कमी होगी तो मोस्टली आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया देखने को मिलेगा। तो ये तो बात हो गई क्लिनिकल फीचर्स की। नेक्स्ट पॉइंट आता है यहाँ पे डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन। तो पर्सन की हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे, present, past, family and medical history. Physical examination करेंगे पेशेंट का, उससे जो भी ऑब्जेक्टिव डाटा है वो कलेक्ट करेंगे और जो सब्जेक्टिव डाटा जो पेशेंट देता है वो हमें बताएगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे फीकल ओकल ब्लड टेस्ट। अब यहाँ पे जो पर्सन का फिजेस है मीन्स स्टूल वगैरह, उसका टेस्ट करना है, उसमें देखना है कि उसमें ब्लड वगैरह तो नहीं है और अगर ब्लड होगा तो उसको चेक करना है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे ब्लड टेस्ट लाइक सीबीसी, मतलब यहाँ पे कंप्लीट ब्लड काउंट करेंगे तो कंप्लीट ब्लड काउंट में क्या पता चलेगा, आरबीसी का लेवल यहाँ पे कम रहेगा क्योंकि ब्लीडिंग हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे बेरियम स्वालो। बेरियम स्वालो एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें पर्सन को बेरियम एक लिक्विड होता है वो दिया जाता है माउथ के थ्रू ओरली, तो वो जैसे ही उसको ड्रिंक करता है तो वो क्या करता है, बेरियम ईसोफेगस, स्टोमक और जो भी इंटे-, इंटेस्टाइन वगैरह है, पूरा जीआई सिस्टम उसको विजिबल कर देता है। तो बेरियम स्वालो जो करने के बाद पर्सन का एक्सरे किया जाता है, तो अगर एक्सरे करेंगे तो उसमें ये पता चल जाएगा कि अगर जो स्टोमक में कैंसर हुआ है उस वजह से कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स में एबनॉर्मलिटी आई है, कहाँ का ब्लॉकेज हो रखा है, उसका पूरा आइडेंटिफाई हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे प्रोसीजर आता है, सॉरी डायग्नोसिस आता है गैस्ट्रोस्कोपी। जो ये एंडोस्कोपी का टाइप है, इसमें क्या करते हैं कि एक ट्यूब होती है उसको माउथ के थ्रू इंसर्ट कराया जाता है जिसमें कैमरा भी लगा हुआ होता है, उसको ईसोफेगस के थ्रू स्टोमक में ले जाया जाता है और वहाँ पे देखा जाता है कि कहाँ पे कैंसर है और कितना एरिया अफेक्ट हुआ है। उसके साथ जो टिश्यूज़ है उनका सैंपल भी कलेक्ट कर सकते हैं गैस्ट्रोस्कोपी के थ्रू। ओके, लास्ट इसमें डायग्नोसिस आता है imaging testing like x-ray, CT scan और एमआरआई। बेरियम स्वालो के बाद एक्सरे कर सकते हैं और भी वैसे भी नॉर्मल एक्सरे भी कर सकते हो, सीटी स्कैन और एमआरआई भी कर सकते हैं स्टोमक को विजुलाइज करने के लिए। तो ये तो बात हो गई डायग्नोसिस की। अब बात आती है मैनेजमेंट की। तो इसमें जो प्रायोरिटी ऑप्शन है वो सर्जरी ही रहता है। तो इसमें फर्स्ट सर्जिकल प्रोसीजर है एंडोस्कोपिक म्यूकोजल रिसेक्शन। इस प्रोसीजर में करते क्या है, it may be use to treat early stomach cancer which may not invaded beyond innermost layer. अगर Stomach Cancer की जो प्रोसेस है उसमें सिर्फ म्यूकोजल लेयर में ही ट्यूमर प्रेजेंट है और बाकी लेयर्स अफेक्ट नहीं हुई है, तो उस केसेस में ये वाली सर्जरी करते हैं। और इसमें करते क्या है कि जो जहाँ पे ट्यूमर प्रेजेंट है उसको रिमूव करते हो, जो सराउंडिंग टिश्यूज़ है उनको भी रिमूव कर लिया जाता है। इसलिए इस प्रोसीजर का नाम है एंडोस्कोपी म्यूकोजल रिसेक्शन। मीन्स इस प्रोसीजर में जो सिर्फ म्यूकोजा तक ही अगर मतलब ट्यूमर प्रेजेंट है और अदर लेयर्स में नहीं फैला है, मीन्स सब म्यूकोजल मस्कुलर लेयर इनमें नहीं फैला है, तो उस टाइम ये सर्जरी कर सकते हैं अर्ली स्टेज में, और ट्यूमर को यहाँ पे रिमूव कर लिया जाता है और जो सराउंडिंग टिश्यू अफेक्ट हो रखे उनको भी रिमूव कर लिया जाता है। ओके, नेक्स्ट प्रोसीजर आता है इसमें गैस्ट्रेक्टमी। तो किसी भी वर्ड के पीछे एक्टमी वर्ड लगता है, इसका मीन होता है सर्जिकल रिमूवल। तो यहाँ पे गैस्ट्रो आ रहा है तो गैस्ट्रो रिलेटेड टू स्टोमक, तो स्टोमक को यहाँ रिमूव करेंगे। तो इस प्रोसीजर में करते क्या है, in this surgery the entire stomach और part of stomach is removed. यहाँ पे स्टोमक को या तो कम्प्लीटली रिमूव कर लेते हैं या पार्शियली रिमूव करते हैं, वो डिपेंड करता है कि ट्यूमर कितना स्प्रेड हुआ है और स्टोमक का कितने पार्ट्स अफेक्ट हो रखे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है parts of nearby tissues और ऑर्गन्स में आल्सो बी रिमूव्ड। अब यहाँ पे अगर जो ट्यूमर है या जो कैंसर है वो आसपास के ऑर्गन्स में या टिश्यूज़ में भी अगर स्प्रेड हो गया है तो उनको भी यहाँ रिमूव करना पड़ेगा। जो स्टोमक के पास में स्प्लीन भी होता है, पेनक्रियाज भी होता है, तो अगर इनमें भी स्प्रेड हो गया है तो उनको भी रिमूव करना पड़ सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, in total gastrectomy oesophagus attach directly to the small intestine. अगर स्टोमक को कंप्लीटली रिमूव कर रहे हैं, पूरा स्टोमक ही रिमूव कर रहे हैं, तो क्या करेंगे डॉक्टर, क्या करते हैं, जो इसोफेगस होती है उसको डायरेक्टली स्मॉल इंटेस्टाइन से कनेक्ट कर देते हैं, मीन्स डुओडिनम से कनेक्ट कर देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, in partial gastrectomy surgeon reattach remaining of stomach to oesophagus और इंटेस्टाइन। अब अगर पार्शियल रिमूवल कर रहे हैं, मींस स्टोमक का कोई पार्ट रिमूव कर रहे हैं, तो उसमें करते हैं क्या, उस पार्ट को रिमूव करके बाकी अदर पार्ट्स को वापस कनेक्ट कर देते हैं। फॉर एग्जांपल डायग्राम देख के बता देता हूँ आपको। जैसे ये इसोफेगस होती है, इसोफेगस या कार्डियक पार्ट, फंडस पार्ट, बॉडी पार्ट और लास्ट में पाइलोरस, और ये पाइलोरस से डुओडिनम। तो यहाँ पे मान लो जो ये फंडस पार्ट है, ये अगर यहाँ पे कैंसर है तो क्या करेंगे, इसको रिमूव कर देंगे डॉक्टर और ईसोफेगस को डायरेक्ट जो बॉडी पार्ट है उससे इस तरह से कनेक्ट कर दिया जाएगा। तो समझ गए, इस तरह से पार्शियल गैस्ट्रेक्टमी की जाती है। तो ये तो सेकंड प्रोसीजर हो गया और सर्जरी ये कंप्लीट हो गई। सेकंड वन यहाँ पे प्रोसेस आती है Treatment में कीमोथेरेपी। तो कीमोथेरेपी में क्या करते हैं, ऐसी ड्रग्स दी जाती है जो ट्यूमर को श्रिंक करने का काम करती है। These drugs are given before surgery to shrink tumour first और after surgery to kill any remaining cancer cells. जो कीमोथेरेपी है सर्जरी से पहले भी दे सकते हैं ट्यूमर को श्रिंक करने के लिए, और सर्जरी के बाद में भी दे सकते हैं अगर कुछ सेल्स वहाँ पे रिमेन्स रह गई हैं तो उनको किल करने के लिए। अब यहाँ पे कौन-कौन सी ड्रग्स दे सकते हैं कीमोथेरेपी में, like fluorouracil, cisplatin are the drugs most commonly use to treat stomach cancer. ये जो दो ड्रग्स है कीमोथेरेपी में मोस्टली दी जाती है Stomach Cancer में। ओके, अब लास्ट वन यहाँ पे जो मैनेजमेंट आता है वो है radiation therapy. It is most commonly used in combination with chemotherapy for the treatment of gastric cancer. जो कीमोथेरेपी और जो रेडिएशन थेरेपी, इन दोनों को कॉम्बिनेशन में एक साथ दिया जाता है। गैस्ट्रिक कैंसर या अदर कोई कैंसर हो तो उनमें भी ऐसी प्रोसीजर फॉलो होता है। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, patient with stomach cancer usually receives external beam radiation therapy. जो रेडिएशन थेरेपी होती है दो टाइप की होती है, external radiation therapy and internal radiation therapy. तो Stomach Cancer की जो कंडीशन है इसमें एक्सटर्नल बीम रेडिएशन थेरेपी दी जाती है, मीन्स आउटसाइड एक मशीन के थ्रू ही रेडिएशन दिया जाता है। Which is radiation given from a machine outside the body. जैसा मैंने आपको बताया कि एक्सटर्नल बीम रेडिएशन में क्या करते हैं, बॉडी में पर्सन को आउटसाइड से रेडिएशन देते हैं जो ट्यूमर को किल करने का या श्रिंक करने का काम करते हैं। तो ये बात हो गई Stomach Cancer के मैनेजमेंट की, और ये टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। अगर आपको इसमें कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.